नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Techie Raj YouTube channel पर। तो दोस्तों आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कि आप जब भी यहाँ पे, ठीक है, नेटवर्क स्विच करने की कोशिश करते हैं या तो फिर नेटवर्क सिलेक्शन करने की कोशिश करते हैं, तो दोस्तों आपको कुछ इस प्रकार का यहाँ पर एरर प्रॉब्लम्स आ जाते हैं डिवाइस पे, ठीक है। आप ये एरर देख सकते हैं मेरे स्क्रीन पर, जो कि दोस्तों फिलहाल ही में यहाँ पर ये एक स्क्रीनशॉट है, ठीक है। तो मैं आपको इसके माध्यम से यहाँ पर समझाने वाला हूँ कि प्रॉब्लम किस वजह से आते हैं। प्रॉब्लम आते हैं तो दोस्तों आपको यहाँ पर क्या करने के लिए कह रहा है और इसको फिक्स कैसे करना है, ठीक है। तो ये सबसे मेन है। तो पूरा यहाँ पर इसका जो फैक्ट है, इसका जो यहाँ पर, आ, प्रॉब्लम है, एरर है, उसके बारे में जानने के लिए आपको वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक देख लेना होगा, ठीक है। तो सबसे पहले आप यहाँ पर ये भी पढ़ के एक बार देख ही लीजिएगा कि बता क्या रहा है। The network service you choose is unavailable, we recommend it, और, अ, यहाँ पर we recommend turning on the automatic selection function, ठीक है। तो यहाँ पे दोस्तों आपको ये बताया जा रहा है, आपको ये बताया जा रहा है कि आपने जो यहाँ पर नेटवर्क सेलेक्ट किया है वो अनअवेलेबल है। उसके बाद दोस्तों आपको ये भी बताया जा रहा है कि आप मैनुअल नेटवर्क चूज़ कर रहे हैं, उसके वजह से ये एरर आ रहा है। तो आपको ऑटोमेटिक सिलेक्शन यहाँ पर जो फंक्शन है उसको सेलेक्ट करना है, ठीक है। ऑटोमेटिक सिलेक्शन फंक्शन कैसे सेलेक्ट करना है मैं आपको वो बात में बता दूंगा, ठीक है। तो ये सब दोस्तों ये एरर का मतलब है। तो अभी दोस्तों इसको फिक्स करने का तरीका चलिए देखते हैं। और दोस्तों यहाँ पर वीडियो शुरू करने से पहले चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके bell icon को क्लिक करें। यदि आप ऑनलाइन पैसा कमाना चाहते हैं तो वीडियो डिस्क्रिप्शन पर आपको लिंक मिल जाएगा, जाके आप चेकआउट कर सकते हैं। किसी भी प्रॉब्लम के रिगार्डिंग पर आप हमें Twitter पर फॉलो करके मैसेज जरूर करें। तो चलिए दोस्तों यहाँ पर जो है हम जाते हैं अपने मोबाइल के सेटिंग पर, ठीक है। सेटिंग पर जाने के बाद dual SIM and mobile network जो है उसमें आपको जाना है, अपना सिम को सेलेक्ट कर लेना है, ठीक है। तो यहाँ पे दोस्तों आप जब ऑपरेटर पर जाते हैं, नेटवर्क ऑपरेटर, और जब आप दोस्तों यहाँ पे ये ऑटोमेटिक रजिस्ट्रेशन जिसको आप बंद करके मैनुअली नेटवर्क सेलेक्ट करने की कोशिश करते हैं, ठीक है, तो ये बटन को बंद करते ही मैनुअल नेटवर्क आपको आ जाते हैं। तो जब मैनुअल नेटवर्क को सेलेक्ट करते हैं तो आपको उसमें भी प्रॉब्लम आ जाते हैं। वहाँ पे बताया क्या जा रहा था कि आपको ऑटोमेटिक ने-, नेटवर्क जो है वो सेलेक्ट कर लेना होगा, क्योंकि जो आपने नेटवर्क सेलेक्ट किया है वो अवेलेबल नहीं है, ठीक है, अनअवेलेबल है। तो आपको दोस्तों सिंपली ये बटन जो यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा है इसको इनेबल करना है, ठीक है, ब्लू कलर में इसको इनेबल करना है। इसको जैसे आप इनेबल कर दोगे तो दोस्तों आपका जो प्रॉब्लम है वो भी सॉल्व हो जाएगा, ठीक है। वो जो आपको ऑटोमेटिक रजिस्ट्रेशन ऑन करने के लिए बता रहा है वो यही है, ठीक है, आपका नेटवर्क ऑपरेटर। तो ये आप देख सकते हैं ऑटोमेटिक रजिस्ट्रेशन, तो ये आपको ऑन करना होगा। उसके बाद नेटवर्क आपको खुद ब खुद मिल जाएगा और आपका जो एरर यहाँ पर है वो भी फिक्स हो जाएगा, ठीक है। तो बस ये सॉल्यूशन आप यहाँ पर करके देख लीजिएगा। उसके बाद दोस्तों यदि नेटवर्क काफ़ी ज़्यादा ख़राब है तो आप नेटवर्क जो है फिक्स करने के लिए कुछ सॉल्यूशंस यहाँ पर मैं आपको बता देता हूँ, तो उसको फॉलो कीजिए, ठीक है। सबसे पहले तो आपका जो सिम है उसको इजेक्ट करके एक बार इंसर्ट भी कर लीजिएगा, उससे क्या होगा, नेटवर्क आपका रिफ्रेश हो जाएगा। साथ ही साथ नेटवर्क सेटिंग को एक बार रीसेट कीजिए, ठीक है। उसके लिए आपको नीचे सिस्टम मैनेजमेंट पर जाके आपको यहाँ बैकअप एंड रीसेट को ओपन कर लेना है। तो आप देख सकते हैं रीसेट नेटवर्क सेटिंग का फ्यूचर, तो उसमें जैसे आप क्लिक करोगे सिम सेलेक्ट करना होगा और रीसेट सेटिंग पर टैप करते ही फ़ोन का जो पासवर्ड होता है उसको भर देना है और नीचे आपको रीसेट सेटिंग पर क्लिक करना है। इसमें क्लिक करते ही आपका जो नेटवर्क सेटिंग्स है वो रीसेट हो जाएगा। और यदि आपको यह सेटिंग ढूंढने में दिक्कत हो रहा है तो आसान से यहाँ पर एक प्रोसेस है, सर्च सेटिंग पर क्लिक करके आपको यहाँ पे रीसेट टाइप कर देना है, आपको सेटिंग मिल जाएगा काफ़ी आसानी से, ठीक है। तो ये सब करने के बाद दोस्तों देखिएगा आपका जो प्रॉब्लम है अपने आप ही सॉल्व हो जाएगा। और दोस्तों ये जो प्रॉब्लम है आपके फ़ोन से नहीं जा रहा है यार, फिर नेटवर्क काफ़ी ज़्यादा ख़राब है, कुछ प्रॉब्लम्स ऐसा है, तो आप सिंपली आप अपना जो नेटवर्क ऑपरेटर है, ठीक है, आपका जो कस्टमर सर्विस है उनको कॉल करके पूछ लीजिएगा, ठीक है। तो आप यहाँ पर एयरटेल सिम यूज़ करें तो किसी दूसरे एयरटेल सिम से आप उनको कौन की कॉल कीजिएगा, ठीक है, जिसमें नेटवर्क है, तो उसमें कॉल करके आप पूछे कि आपके जो नंबर है उसमें प्रॉब्लम्स क्यों आ रहा है, ठीक है, वो आपको सिंपली बता देगा, प्रॉब्लम आप इस प्रकार से सॉल्व कर सकते हैं। तो दोस्तों आज के इस वीडियो पर बस इतना ही। इसके रिलेटेड कोई भी इश्यू होगा तो आप हमें Twitter पर फॉलो करके मैसेज कर दीजिएगा। तो आज के लिए बस इतना ही। Thanks for watching.